Hello, आज का टॉपिक है कि Hematology Autoanalyzer से निकले हुए रिपोर्ट यानी कि हिस्टोग्राम का परीक्षण कैसे करें। इससे आपको यह भी पता चल सकता है कि ऑटो एनालाइज़र बराबर काम कर रहा है कि नहीं। इसके पहले यह ज़रूरी है कि आप हमारे Hematology Autoanalyzer पार्ट्स 1, 2 और 3 ज़रूर देखें, तो आपको आज का विषय समझने में आसानी होगी। तो अब यह देखिए कि Hematology Autoanalyzer में आप खून इस तरह से टेस्ट करते हैं और इस तरीके से रिपोर्ट यानी कि हिस्टोग्राम निकलते हैं। अब यह दो रिपोर्ट देखिए और इनकी तुलना करें। दाहिने तरफ का रिपोर्ट नॉर्मल है। इसमें सबसे ऊपर वाला ग्राफ देखिए, ये है WBC का रिपोर्ट। ये क्या दर्शाता है? तो सफ़ेद कोशिका का रिपोर्ट टोटल काउंट 7.5 के यानी कि 7500 जो नॉर्मल है। लिम्फोसाइट्स है 31%, मोनोसाइट्स है 9.3%, ग्रैनुलोसाइट्स है 59% और ये सभी रिपोर्ट तो लगभग नॉर्मल ही है। बीच में का ग्राफ रिपोर्ट है लाल सेल्स, लाल कोशिकाओं का, जिसमें RBC count है 5.09 मिलियन, हीमोग्लोबिन है 13.2, HCT 42, HCV 82, HCH 25.9 और HCAC है 31.3 और ये सभी रिपोर्ट लगभग तो नॉर्मल ही है। अब सबसे नीचे वाला ग्राफ देखो, ये है प्लेटलेट्स का रिपोर्ट। इसका सिर्फ टोटल काउंट देखो 3.72 यानी कि 3.72 लैक्स, तो ये भी नॉर्मल है। अब बाईं तरफ का राइट हैंड साइड का रिपोर्ट देखो, इसमें सबसे ऊपर वाला WBC का ग्राफ रिपोर्ट देखो, ये तो नॉर्मल ही है, देखो सब वैल्यूज़। और सबसे नीचे वाला प्लेटलेट का रिपोर्ट भी देखिए और ये भी नॉर्मल दर्शाता है। अब बीच में का RBC graph-report देखो, इसमें RBC graph दाहिने तरफ ऑन लेफ्ट हैंड साइड झुक गया है। यह दर्शाता है कि खून में microcytes, hypochromic cells, target cells वगैरह छोटे साइज के पेशी सेल्स शामिल है।
और इसमें देखिए हीमोग्लोबिन 5.8 तो बहुत ही कम है और बाकी सारे इंडाइसेस जैसे हीमेटोक्रिट, HCT, MCV, MCH और MCHC सभी रिपोर्ट नॉर्मल से बहुत ही कम है। तो यह रिपोर्ट शायद दर्शाता है कि पेशेंट आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया से ग्रस्त है और इस पेशेंट के लिए iron deficiency anaemia panel test की ज़रूरत है और ज़रूरत पड़ी तो थैलेसीमिया माइनर टेस्ट की भी ज़रूरत है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये Hematology हिस्टोग्राम का वीडियो पसंद आया हो और इसके बारे में आपको कुछ प्रश्न है तो मुझे पूछिए। अगली बार मैं आपके लिए लेके आऊँगा और एक Hematology रिपोर्ट हिस्टोग्राम और हम ये इम्पोर्टेंट डिस्कशन जारी रखेंगे। Thank you very much.